Question number 19 क्या कह रहा है देखिए, the total export of item D in 2010, 2012 and 2014 is what percent of the total export of all the four items in 2011 and 2012। Question आपसे कह रहा है कि वर्ष 2010, 12 और 14 में वस्तु डी का कुल निर्यात और वर्ष 2011 और 12 में सभी चार वस्तुओं के कुल निर्यात का कितना प्रतिशत है, ये आपको बताना है। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे वस्तु डी की, और वस्तु डी में कौन कौन से साल की बात कर रहे हैं, बोल रहे हैं वस्तु डी का वर्ष 2010, वर्ष 2010, वर्ष 2012, वर्ष 2012 और वर्ष 2014 में जो निर्यात है वो वर्ष 2011 और 12 में सभी चार वस्तुओं के कुल निर्यात का कितना प्रतिशत है। तो सबसे पहले हम डी की बात कर लें कि डी प्रकार की वस्तु है, 2010 की बात कर रहे हैं, 2012 की बात कर रहे हैं, 2010 के बाद किसकी बात कर रहे हैं, 2012 की बात कर रहे हैं, तो 2012 की और 2014 की, ये तीन सालों की बात कर रहे हैं कि वस्तु डी जो है उसका निर्यात कितने करोड़ का हुआ टोटल। तो ये पहले आप देखना है और फिर वो कितना प्रतिशत है सभी चार वस्तुओं का 2011 और 12 में जो कुल निर्यात हुआ करोड़ों में उसका कितना प्रतिशत है, ये आपको बताना है। तो सबसे पहले दो वस्तु डी निकाला, उसका 2010, 2012 और 2014 का डेटा लिया। तो 2010 में कितना है, तो आप कहेंगे सर 2010 में जो वस्तु डी है वो 214 है, 2012 में 247 है और 2014 में 309 करोड़ का निर्यात हुआ है। तो देखिए यहाँ पर 2010 में कितना दिया 214, 2012 में तो आप कहेंगे सर 247 और 247 है, ये 247 है, कितना है ये 247 है। तो ये 247 कर लीजिए इसको, तो ये 247 हो गया। और 2014 में बात करें तो 309 है। तो इनका टोटल देख लीजिए कितना हुआ। तो आप ऐड करेंगे इनको, 7 4 11 9 20 की 0 हासिल में 2, तो 4 2 6 और 1 7, और ये कितना हो जाएगा 4 और 3 7, 770 करोड़ रुपए का निर्यात हुआ वस्तु डी का 2010, 12 और 14 में। अब हम बात कर रहे हैं किसकी, कि 2011 से 2012 में सभी चारों वस्तुओं का कुल निर्यात बताना है, कब से कब तक, तो कब से कब तक बताना है। तो देखिए यहाँ पर बात हो रही है 2011 में सभी चारों वस्तुओं का, यानी कि ये पूरा चारों वस्तुओं का, और 2012 में सभी चारों वस्तुओं का, ठीक है, मैं सभी चारों वस्तुओं के कुल निर्यात का कितना प्रतिशत है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 2011 में निकालेंगे सभी वस्तुओं का कुल निर्यात कितना है। तो आप कहेंगे सर 250, कितना 250, 134, 30, 250, 134, 244, 244 और 282, 282। तो टोटल कितना हुआ, तो 8 10 0 की 0, 8 10 0 की 0, 4 दूनी 8 और 2 10 की 0, हासिल में 1 आ जाएगा। तो आप कहेंगे 6 3 9 4 कितना, तो आप कहेंगे 13, 13 और 8 21 की 1, हासिल में 2, तो आपका हो जाएगा 2 दूनी 4 दूनी 6 और 2 8 और 1 9, तो 910 करोड़ का निर्यात 2011 में हुआ सभी चारों वस्तुओं का। अब हम बात करेंगे तो 2012 में कितना हुआ, 2012 में कितना हुआ सभी चारों वस्तुओं का निर्यात, तो 2012 में देखिए 225, 225, 138, 138 करोड़। इसके बाद बात करें तो 230 करोड़ और इसके बाद बात करें हम तो 247 करोड़। इन सबको आप जोड़िए तो 8 7 15 5 20 की 0, हासिल में 2, तो देखिए 4 और 3 7 और 3 10, 4 14 की 4, हासिल में 1, 1 आ जाएगा। तो ये 2 3 6, 6 2 8, 840। तो टोटल कितना हुआ 2011 और 12 में, तो इन दोनों का योग कर दीजिए तो ये 0 आ जाएगा। इसके बाद 4 और 1 5 हो जाएगा, 8 और 9 17 हो जाएगा, यानी कि 1750 करोड़ का। अब इन्होंने पूछा है कि 2012 और 11 में सभी चारों वस्तुओं के कुल निर्यात का कितना प्रतिशत है, ये वाला, तो ये वाला आपको बताना है कितना प्रतिशत है, यानी कि 770 करोड़ जो है वो 1750 का कितना प्रतिशत है ये आपको बताना है। तो देखिए 1 0 से तो 1 0 कैंसिल कर दीजिए, 25 छिक्का और 25 70, 7 बार कट गया, 25 से ये 4 बार कट गया, 7 से ये 11 बार कट गया और 11 चौक 44, कितना आ गया आपका 44%। कितना आंसर आ गया 44%, मतलब 44% है। तो किस ऑप्शन में दिया है आपको, तो ऑप्शन ए में दिया है, ऑप्शन ए आपका इस प्रकार आंसर हो गया। I hope बात आपको समझ में आ रही होगी, सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन हम एक एक स्टेप बाय स्टेप आपको इसलिए क्लियर कर रहे हैं कि कोई पेपर में आए तो आप डायरेक्ट टेबल देखकर ही सॉल्व कर सकते हैं, डेटा को डायरेक्ट लिख कर ही सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की। क्वेश्चन नंबर 20 बोल रहा है the value of, यानी कि निम्न का मान बताना है आपको क्या होगा, निम्न का मान क्या होगा। इस टाइप का जब क्वेश्चन आता है तो ये किस पर फॉलो होता है, ये बॉडमास पर। अब यहाँ पर कहीं ब्रैकेट तो लगा नहीं है तो ये ओडी मास पर फॉलो होगा, क्योंकि यहाँ पर ओ लगा है यानी कि ऑफ लगा है। ऑफ का मतलब मल्टीप्लिकेशन होता है, तो सबसे पहले अगर ब्रैकेट नहीं लगा है तो वहाँ क्या होगा, ऑफ सॉल्व होगा, मतलब पहले मल्टीप्लिकेशन सॉल्व होगा, ऑफ वाला मल्टीप्लिकेशन, ठीक है ना। फिर उसके बाद डिवीज़न, फिर मल्टीप्लिकेशन। जो रियल मल्टीप्लिकेशन का साइन लगाया है वो डिवीजन के बाद सॉल्व होगा। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को आप थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं कि कैसे सिंप्लीफाई होगा। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप इसको करिए 3 तिरका 9 और 2 11, 11/3 लिख लीजिए इसको। तो हमने इसको लिख लिया 11/3, थोड़ा सा स्टेप कम कर लें, डिवाइडेड बाई ये कितना लिखा है 11/30, 11/30। फिर ऑफ का साइन लगा है तो पहले ये वाला मल्टीप्लिकेशन सॉल्व होगा, ध्यान रखना। ये कितना है 2/3, तो ये 2/3 हो गया, माइनस 1/4, 1/4, फिर ऑफ का साइन लगाए तो फिर ये वाला मल्टीप्लिकेशन सॉल्व होगा, 2 दूनी 4 और 1 5, 5 बटे कितना 2, और भागित है यानी कि भाग का साइन लगा हुआ है तो ये आपका कितना है 3/5, 3/5 इंटू कितना है तो 5 चौको 20 और 4 24, 24 बटे में कितना है 5। ठीक, ये आपका ऊपर वाला स्टेप सॉल्व हो गया। अभी सॉल्व नहीं हुआ मतलब मीन्स हमने अभी केवल उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट किया, जो मिक्स फ्रैक्शन थे उसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया। नीचे भी हम इसी प्रकार करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, 2/5, ऑफ का साइन हटाया, मल्टीप्लाई लगाया, कितना हो गया 7 दूनी 14 और 1 15, 15 बटे कितना हो गया 2 हो गया। फिर इसके बाद मल्टीप्लाई यानी कि डिवीज़न है 3/4, 3/4 minus 3/4 minus 3/4 into 2 1 ज़ा 2 1 3, 3/2, और यहाँ पर डिवीज़न है तो डिवीज़न में आपके पास क्या लिखा है 2 4 दूनी 8 और 1 9/4, 9/4, ये आपकी वैल्यूज़ आई है। अब देखिए सबसे पहले हमने बोला कि जहाँ ऑफ वाला मल्टीप्लिकेशन हमने लगाया है पहले बहुत सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर हमने ऑफ की जगह पे मल्टीप्लाई लगाया है, यहाँ पर ऑफ की जगह पे लगाया और यहाँ पर ऑफ की जगह पे लगाया, तो पहले ये सॉल्व होगा। तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो ये तो 11/3 है, डिवाइड करना है किससे, तो 11 दूनी 22, 22 बटे कितना हो जाएगा 90, 30 तिया 90, ठीक है, माइनस 1/4। अब इसको तो आप सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि ये मल्टीप्लाई का साइन है, लेकिन वो डिवीज़न से पहले सॉल्व नहीं होगा, तो मल्टीप्लाई 5/2। अच्छा ये भी ऑफ की जगह पे लगा था 5 बाई, तो इसको भी आपको मल्टीप्लाई करना है, इसको भी आपको मल्टीप्लाई करना है, तो इसको भी आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको भी आप क्या कर दीजिए मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो 5 एकम 5 और बटे में कितना 8, और डिवीज़न का साइन है तो बिल्कुल रहने दीजिए। 3 बाई कितना है 5 है, और इंटू में कितना है तो इंटू में आपके पास 24/5 है। अपॉन में कितना आ जाएगी वैल्यू, तो देखिए ऑफ कहाँ लगा था, केवल एक जगह पहली वैल्यू पर, तो पहले ये मल्टीप्लिकेशन सॉल्व होगा, तो ये आपका हो जाएगा, मल्टीप्लाई करोगे तो 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, 5 से ये 3 बार कैंसिल हो जाएगा, तो आपका ये 3 बचेगा। डिवाइड आपका होगा 3/4 और माइनस 3/4, 3/4 माइनस 3/4। अब ये आपका कितना है, तो माइनस के बाद 3/4 के बाद ये आपका 3/2 है, तो ये आपने कितना लिख देना है 3/2, तो इंटू में क्या है 3/2, 3/2। अब देखिए इस डिवीज़न को मल्टीप्लाई में नेक्स्ट स्टेप में हम चेंज करेंगे, ठीक है। ये भी आपका कितना है 9/4। यहाँ तक अभी केवल ऑफ को सॉल्व किया, यहाँ तक क्या किया, अभी केवल ऑफ को सॉल्व किया। अब हम क्या करेंगे, डिवीज़न को सॉल्व करेंगे। तो डिवीज़न को आपको किस में कन्वर्ट करना है, मल्टीप्लिकेशन में। तो राशि पलट जाती है, यानी कि 90 अपॉन कितना हो जाएगा, 22 हो जाएगा, माइनस 5/8, ये मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करेंगे तो 5/3 हो जाएगा, इंटू ये 24/5 तो लिखा ही हुआ है। चलिए इसी प्रकार हम नीचे करेंगे, ये आपका 3 है इंटू ये 4/3 हो जाएगा, माइनस 3/4 इंटू 3/2 इंटू 4/9 हो जाएगा। अब आप देखिए, अब यहाँ से आप थोड़ा सा देखिए कि वैल्यूज़ कट रही हैं, तो जो वैल्यूज़ कट रही हैं उनको काट दीजिए। 11 तिया 11 दूनी 22 और 3 से ये कितने बार, 30 बार, और 2 से ये कितने बार, तो 15 बार। तो ऊपर ये तो फाइनली कितना बचा, 15, 15 बचा। अब देखिए 5 से 1 5 कैंसिल, और 8 तिया 24, तो 24 से 24 कैंसिल, तो यहाँ कितना बचा 5, यहाँ कितना बचा आपका 5 बचा। तो देखिए और यहाँ कितना है 15, तो ऊपर बचा आपका 15 माइनस 5, ऊपर फाइनली कितना बचा 15 माइनस 5 बचा हुआ है। अब नीचे की हम बात करते हैं, तो नीचे देखिए 3 से 3 कट गया, ठीक है, इस 3 से ये 9 से ये 9 कट गया, ये 4 से ये 4 कट गया, तो फाइनली यहाँ कितना बचा, तो आप कहेंगे सर ये 4 माइनस 1/2 बचा। अब 4 माइनस 1/2 का मतलब है कि 4 में से आपको आधा माइनस करना है, यानी कि 3.5 बचेगा। 3.5 मतलब क्या होता है, 7 का आधा, तो ये 7 बटे यानी कि 4 दूनी 8 माइनस 1 यानी कि 7/2 हो जाएगा नीचे, और ऊपर कितना है 10, तो ये कितना हो गया 7/2 हो गया, तो 2 ऊपर चला जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 20/7। तो आप इसको लिख सकते हैं 7 दूनी 14 और 6 बटे बचेगा 6/7, यानी कि 2 सही 6/7 ये आपका आंसर हो जाएगा। किस ऑप्शन में दिया है 2 सही 6/7, तो ऑप्शन बी में दिया है, तो इस प्रकार ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। I hope बात आपको समझ में आ गई कि किस तरीके से इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करना है। काफ़ी सिंपल है। सबसे पहले आप ऑफ जान दिया है, पहले वो मल्टीप्लाई करें, फिर जो डिवीज़न है उसको मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करेंगे तो राशि क्या हो जाएगी, पलट जाएगी, रेसिप्रोकल हो जाएगा, ठीक है। तो आसानी से आपने आंसर दे दिया इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए बेटा, यहाँ पर यहाँ लिखा हुआ है in an examination in which the full marks were 500, A score 25% more marks than B, B score 60% more marks than C and C scored 20% less marks than D. If A scored 80% marks, then the percentage of marks obtained by D is।
Question आपसे कह रहा है कि एक परीक्षा जिसमें पूर्णांक कितने हैं, 500 थे, मतलब पेपर जो है वो 500 नंबर का है, में ए को बी की तुलना में 20% अधिक अंक प्राप्त हुए, बी को सी की तुलना में 60% अधिक अंक प्राप्त हुए और सी को डी की तुलना में 20% कम अंक प्राप्त हुए। तो ए को 80% अंक मिले हों तो कितने प्रतिशत अंक मिले किसको, तो यहाँ पर पूछा गया है then the percentage of marks obtained by D is। तो डी को यहाँ पर लिख लेना आप, डी को कितने प्रतिशत अंक मिले ये आपको बताना है। ठीक है, डी को कितने प्रतिशत अंक मिले ये आपको बताना है। सिंपल क्वेश्चन है। देखिए, या तो आप क्या करें, पहले ए बी का रेशियो बना लें, क्योंकि ए को बी से 20% अधिक मिले, बी को सी की तुलना में 60% अधिक मिले, और या फिर आप एक क्रम से चलाएं, मतलब लास्ट में डी की तुलना में 20% कम अंक मिले सी को, तो डी को 100 मान लें, फिर उसका 20% कम कर दें, 80 कर दें, 80 का फिर ज़्यादा कर दें, तो इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो दो तरीके आपके पास है इस क्वेश्चन को करने के लिए। हम आपको सलाह देंगे कि आप पहले ए बी का, बी सी का और सी डी का रेशियो बना लें और फिर उसको आराम से ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी में कन्वर्ट कर लें, तो वहाँ से ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपके लिए ईजी हो जाएगा। तो देखिए इसी तरीके से हम करते हैं। इन्होंने बोला कि ए को बी की तुलना में, ए को बी की तुलना में 20% अधिक अंक प्राप्त हुए। तो हमने बोला कि ए को बी की तुलना में 20% अधिक अंक प्राप्त हुए, तो 20% का मतलब क्या होता है, तो आप कहेंगे सर 20% का मतलब होता है 1/5, यानी कि बी की तुलना में मिले ना, तुलना किससे हो रही बी से, तो यानी कि बी को अगर 5 मिले तो 5 1 जो है वो 5 का 20% होता है, तो ए को कितना मिला 6। तो ये हमने ए और बी के अंकों का अनुपात निकाल लिया, ये हमने ए और बी के अंकों का अनुपात निकाल लिया। अब इसी प्रकार अगर हम बात करें नेक्स्ट की, नेक्स्ट हम बात करें कि बी को किसकी तुलना में, सी की तुलना में। यहाँ लिखा है कि बी को सी की तुलना में 60% अधिक अंक प्राप्त हुए, तो 60% का मतलब क्या होता है, तो आप कहेंगे सर 60% का मतलब होता है 3/5। और तुलना किससे कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि बी को सी की तुलना में अधिक प्राप्त हुए, अधिक अंक प्राप्त हुए, मतलब 3 जो है वो 5 का 60% होता है, तो सी को अगर 5 मिले तो इसको कितने मिले, बी को 8 मिले। तो यहाँ से अनुपात मिल गया बी और सी का, ठीक है, यहाँ से अनुपात मिल गया बी और सी का। फिर नेक्स्ट अगर हम बात करें, इन्होंने बोला और सी को डी की तुलना में 20% कम अंक प्राप्त हुए, तो सी को डी की तुलना में, सी को डी की तुलना में 20% कम अंक प्राप्त हुए, 20% मतलब फिर से 1/5, लेकिन इधर ये प्लस था और इधर भी प्लस था, अधिक प्राप्त हुए थे, इधर क्या है माइनस है। अब सी को किसकी तुलना में, डी की तुलना में, तो डी को अगर कितने मिले हैं 5, तो सी को 1 कम मिला है यानी कि 4, तो सी अनुपात डी हमारे पास आ गया। तो देखिए ए बी अनुपात बी सी अनुपात सी डी हमारे पास आ गया।
तो इस अनुपात को सॉल्व करने का बिल्कुल सिंपल तरीका आप देखिए कैसे सॉल्व कर सकते हैं। ए अनुपात बी की वैल्यू आप लिख लीजिए। ए अनुपात बी की वैल्यू कितनी है, तो आप कहेंगे सर 6:5 है, ठीक है। फिर बी अनुपात सी की वैल्यू कितनी है, तो बी अनुपात सी की वैल्यू आपके पास 8:5 है, ठीक है। और सी अनुपात डी की वैल्यू कितनी है, सी अनुपात डी की वैल्यू कितनी है, तो आप कहेंगे सर 4:5 है, 4:5 है। तो ध्यान रखना कि जब आपके पास इस तरीके से इस क्रम में अनुपात हो कि ए अनुपात बी, तो अनुपात ए से शुरू हो रहा है और बी पर ख़त्म हो रहा है, दूसरा अनुपात भी बी से शुरू हुआ और सी पर ख़त्म हुआ, तीसरा अनुपात सी, दूसरा सी पर ख़त्म हुआ तो तीसरा सी से शुरू हो। तो इसको हम एक बिल्कुल बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। वो तरीका क्या है, आपको निकालना क्या है, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, मतलब कितना कितना अंक किसको मिला ये हमें निकालना है। तो आप क्या करिए, पहले वर्टिकली मल्टीप्लाई कर दीजिए, मतलब सीधा गुणा कर दीजिए। आप सीधा गुणा करेंगे तो आपको ए की वैल्यू मिल जाएगी, यानी कि 8 6 48, यानी कि आप यहाँ पर बोल सकते हैं कितना 32, 32 या कितना हो जाएगा 24 अट्ठे कितना हो जाएगा, आप ये कर लीजिए। तो यहाँ पर 32 इंटू 6 कर लीजिए, 32 इंटू 6, 6 दूनी 12 की 2 हासिल में 1, 6 3 18 1 19, तो 192। तो 32 चिंगा कितना हो गया, 192 हो गया, ठीक है। तो 192 ये आ गई भाई ए की वैल्यू अनुपात। अब आपको बी की वैल्यू निकालनी है तो आप क्या करें, क्रॉस मल्टीप्लाई करें, बी का बी से और फिर सी से, तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई इस तरीके से होगा। तो 8 5 40 और 40 चौको कितना हो जाएगा 160, कितना हो गया 160 अनुपात। अब जहां आपने ख़त्म किया वहीं से आप शुरू कर दीजिए, यानी कि 4 का मल्टीप्लाई 5 से और फिर जो रिजल्ट आएगा उसका मल्टीप्लाई 5 से, तो 5 चौको 20, 20 500, तो ये कितना हो गया आपका 100 अनुपात। अब आपको फिर से वर्टिकली मल्टीप्लाई कर देना है, यानी कि 25 25 25 पंजे 125, तो 125। तो इस प्रकार ये आपका वैल्यूज़ आ जाएंगी, इस प्रकार ये आपकी वैल्यूज़ आ जाएंगी। अभी किसी भी कॉमन नंबर से कट नहीं रही है, तो यहाँ से ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी अनुपात आ गया कि मतलब अगर एक को 192 अंक मिले तो बी को 160 मिले, सी को 100 मिले तो डी को 125 अंक मिले। अब क्वेश्चन में क्लियर लिखा है कि ए को 80% अंक मिले हों, ए को 80% मिले हों, किसका 80% मिला है ए को, तो आप कहेंगे ए को 500 का 80% मिला है। तो ए के अंक कितने हैं अगर हम बात करें तो 500 में से 80% मतलब होता है 4/5, ठीक है। तो यानी कि ए को कितने अंक मिले, तो ए के अंक आ जाएंगे 400। ए को कितने अंक मिले 400, ठीक है। ए को कितने अंक मिले 400। अच्छा, यहाँ पर 20% लिखा है, इंग्लिश में 25% लिखा है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया यहाँ पर, अपन हिंदी के बेस पर कर रहे हैं इस क्वेश्चन को। यहाँ पर इंग्लिश में 25% मिला है, A score 25% more than C, तो हिंदी का मान नहीं होता है, इंग्लिश का मान होता है, तो हमें इंग्लिश के बेस पर जाना पड़ेगा, यहाँ पर 25% करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा रेशियो आपका चेंज हो जाएगा, यहाँ पर ये क्वेश्चन यहाँ से चेंज हो जाएगा।
इसको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा अब आपको, बाकी वैल्यूज़ ठीक है, पहली वाली वैल्यूज़ आपको जो है वो चेंज करनी पड़ेगी और साथ ही ये रेशियो भी आपका चेंज हो जाएगा। ठीक, ये यहाँ पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि इंग्लिश में 25% मोर देन लिखा है, ए को 25% ज़्यादा मिलता है, जबकि यहाँ पर बोल रहे हैं कि भाई कितना 20%, तो हमने 20% के हिसाब से कर लिया हिंदी में, तो हिंदी का मान नहीं होता है। तो चलिए कोई बात नहीं, यहाँ से अपन फिर से कर लेते हैं एक बार। चलिए यहाँ पर फिर से एक बार देख लीजिए, छोटा सा है, अभी 2 मिनट में हो जाएगा, बस केवल आपको ये चीज़ चेंज करनी है। आपको यहाँ पर 25% है तो ये रेशियो बदल जाएगा, ये रेशियो बदल जाएगा, तो इन तीनों के रेशियो भी कुछ और आएंगे अब। ठीक है, इन तीनों के रेशियो कुछ और आएंगे अब। तो चलिए यहाँ पर 25% दिया था, इंग्लिश में कितना 25, 60 और 20 दिया था, और यहाँ पर भी कितना दिया 20, 60 और 20 दिया था। तो 25, 60, 20 पर करना है। 25% ज़्यादा मार्क्स स्कोर करता है तो 25% की वैल्यू क्या होती है, तो आप कहेंगे सर 25% होता है बेटा 1/4, यानी कि अगर बी को 4 मिलते हैं तो ये एक ज़्यादा यानी कि ए को 5 मिलता है। इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व होना था। तो अब यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि ए को बी की तुलना में 25% अधिक अंक मिलते हैं, 25% मतलब 1/4 होता है। अगर बी को 4 मिलते हैं तो ए को 5 अंक मिलते हैं। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस अनुपात को सॉल्व करेंगे। कैसे, तो ए अनुपात बी हमारे पास कितना है, तो आप कहेंगे सर 5:4 है, 5:4 है। बी अनुपात सी कितना है, तो आप कहेंगे सर बी अनुपात सी हमारे पास 8:5 है। और सी अनुपात डी कितना है, तो सी अनुपात डी हमारे पास 4:5 है। तो देखिए अभी हमने आपको बताया कि जब भी आपके पास इस प्रकार अनुपात आता है कि ए पर शुरू हो रहा, बी पर ख़त्म हो रहा, और नेक्स्ट बी पर शुरू हो रहा, सी पर ख़त्म हो रहा, और उसके बाद सी पर शुरू हो रहा, डी पर ख़त्म हो रहा, मतलब A B, B C, C D, इस क्रम में अगर अनुपात आता है तो ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात निकालना बहुत आसान है। ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी निकालना बहुत आसान है। कैसे निकालेंगे, तो देखिए अब आपको क्या करना है, आपको निकालना है ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी। तो सबसे पहले वर्टिकली मल्टीप्लाई मतलब सीधा गुणा कर दीजिए, 8 5 40 और 40 चौको कितना 160, तो ये आपका 160 हो गया। अनुपात क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो देखिए 8 चौक 32 और 32 चौको कितना होगा, तो 32 चौको करना है इस बार, 32 चौको कितना होगा, तो आप कहेंगे सर 4 दूनी 8 और 4 3 12 128, ठीक है, तो कितना हो जाएगा 128 हो जाएगा। अनुपात जहाँ ख़त्म हुआ वहाँ से शुरू कर दीजिए और ऊपर मल्टीप्लाई ले जाइए, तो 4 पंचे 20, 20 चौक कितना 80, तो ये कितना हो गया 80। फिर अनुपात अब वर्टिकली मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो 55 25, 25 चौको कितना 100, 25 चौको कितना 100। तो I think ये सभी जो नंबर हैं वो 4 से कट रहे हैं, तो 4 से जब काटोगे तो ये 4 चौके 16 यानी कि 40 आ जाएगा। ठीक, 4 से काटोगे 4 3 12, 4 दूनी 8 32 आ जाएगा।
4 दूनी 8 और 4 से ये 25 बार कट जाएगा। अब शायद ये नहीं कटेगा क्योंकि यहाँ 5 आ गए, ये 5 से कट जाएगा ये, लेकिन ये नहीं कटेगा। तो आपका जो फाइनल अनुपात आया ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, वो 40, 32, 20 और 25 का अनुपात आया। यानी कि हम कह सकते हैं कि अगर ए को 40 तो बी को 32, सी को 20 और डी को 25 अंक मिले। लेकिन क्वेश्चन में आपसे कह रहा है, क्वेश्चन में आपको क्लियर कह रहा है कि ए को 80% अंक मिले। मतलब अगर हम ए की बात करें तो ए को 500 में से 80% अंक मिले। कितना मिला? 80%। तो 80% क्या होता है भाई? तो आप कहेंगे सर ये 4/5 होता है, यानी कि ए को 400 अंक मिले। ए को कितने मिले? 400। और पूछा गया है तो डी को कितना प्रतिशत अंक मिला, डी का प्रतिशत बताना है। तो पहले हम डी का क्या निकाल लें, डी के अंक तो निकाल लें। तो यहाँ से आप देखिए 40 यूनिट की वैल्यू कितनी है आपके पास, तो आप कहेंगे सर 40 यूनिट की वैल्यू 400 के बराबर है। एक यूनिट की वैल्यू किसके बराबर, तो आप कहेंगे सर 10 के बराबर। तो 25 यूनिट की वैल्यू किसके बराबर, तो दोनों तरफ आप 25 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो ये जो 25 यूनिट की वैल्यू है वो कितनी आई, 250। तो हम कह सकते हैं कि डी को कितने नंबर मिले, डी को 250 नंबर मिले, लेकिन किस में से मिले, 500 में से। तो 500 का 250 कितना होता है, 50%। तो आपको परसेंटेज बताना है, तो 250 नंबर डी को मिले और वो भी किस में से मिले, 500 में से। इंटू क्या कर देंगे, 100 कर देंगे। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, 55 25, यानी कि डी का परसेंटेज कितना है, तो डी का परसेंटेज है 50, यानी कि डी को 50% नंबर मिले। तो 50% यानी किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन सी में दिया है, तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो गया। इस प्रकार ऑप्शन सी क्या हो गया, आपका आंसर हो गया। I hope बात आपको समझ में आ गई किस तरीके से इस क्वेश्चन को बनाना है। तो चलिए।